मुगोल विशय के बारे में हम लोग सीखेंगे इसके पहले थोड़ा सा आयाद दिला दें पहले वीडियो में आंतरिक भूहलचल के अंतरगत हम लोगों ने एक वर्गी करण किया था जिसमें मंद भूहलचल और जृत भूहलचल यह दोवर्गी करण किया था मंद हलचल के अंतरगत हम लोगों ने दबाव और तनाव की प्रक्रिया को सीख लिया था जिसमें यह देखा था कि परवतों का निर्माल कैसे होता है भ्रंस घाटियों का निर्माल कैसे होता है भ्रंस परवतों का निर्माल कैसे होता है और भ्रं हल्चल या तेजी से होने वाली हल्चल इसके दो प्रकार है पहला है भूखम पहला इसका विर्गी करन है भूखम और दूसरा इसका वर्गी करन है जॉला मुखी यानि यह तेजी से होने वाली उप्राकृति घटनाएं जिसका प्रकृत में बहुत तेजी से परिवर्तन होता है और दिखाई पढ़ता है जिसका प्रभाव मनुष्य पर पढ़ता है उसी क्रम में सबसे पहले ये देख लेते हैं कि भू कम्प किसे कहते हैं भूगर्व के अंदर बहुत सारी उर्जा जो विसर्जित होने लगती है उस समय जब विसर्जित होने लगती है तो उस समय प्रिच्वी के ऊपरी भाग में भू प्रिष्ट में कमपन होता है और वही कमपन भू कमप कहलाता है सरल सब्दों में ऐसा समझें कि प्रिच्वी के भूपटल में जब कमपन होता है तो उस क्रिया को भूपप कहते हैं आप लोगों ने विवारिक रूप में इसको देखा होगा और महसुच किया होगा किस प्रकार से हम लोग रेलवे स्टेशन के प्लेट फार्म पे खड़े रहते हैं जब ट्रेन आती है तो हम ऐसा महसूस करते हैं कि जमीन हील रही है तो वो भूकम का एक अनुभो है भूकम नहीं है वो भूकम का एक अनुभो है कि किस तरीके से भूकरिस्ट हिलता है दूसरा आप लोगों ने अनुभो किया होगा जहां पर सड़क का निर्माड होते रहता है रोड रोलर जहां चलते रहते हैं उसके बगल आप खड़े हो तो आपको ऐसा लगता है कि ये जमीन यहां पर हिल रही है तो ये हमें भूकम्प का एक अनुभो देता है कि इस तरीके से भूकम्प होता है अब भूकम्प के कारण कौन कौन से है ये हम लोग सीख लेते हैं पहला है भूपटल का सरकना पहला कारण है भूपटल का सरकना बड़े बड़े प्रिच्वी की रचना बड़े बड़े भूपटों से भूखंडों से हुई है जो आपस में सरकते हैं एक जूसरी तरफ से सरकते हैं और उसका वही कारण है सरकने का कारण है वही जो मंद भूहल्चल है उसमें दबाव पढ़ता है या तनाव पढ़ता है तो यह भूपट सरकते हैं अभी इसको डाइग्राम के माध्यम से हम लोग सीख लेंगे दूसरा कारण है भूपट का एक तुसरे से टकरान जब सरकते हैं तो यह टकराते गी हैं वहीं भूपगम का एक कारण है इससे भी परिष्ट में महसूस किया जाता है तीसरा भूपटल के निचले हिस्से में निचले चट्टानों में भ्रंस का निर्मार होना जब ये दोनों क्रियाएं होती हैं सरकने की और टकरांगने की तो ये जो है चट्टाने चट्टानों में दरार पड़ जाती और जब यहीं दरार पड़ती है तो इनको भ्रंस कहते हैं और इन भ्रंसों के निर्माड के समय भी भूकंप का अनुभो किया जाता है थीसरा चौथा है भूपटल के आंतरिक भाग में तनाव का निर्माड होना, जब एक साथ ये प्रक्रियाई होती हैं, तो उस समय चत्ताने जब तकराती हैं, सरकती हैं और ब्रण्फ का निर्माड तूटती हैं, तो त पूटनी के पहले ही उनमें एक तनाव बिर्माण होता है और वो तनाव की प्रक्यावी भूकम्प का एकारण हो सकती है और अ्थिम्यानी पांचवा जो कारण है मुख्यूरूप से वो है जॉाला मुखी का विस्फोर्ट जब जब जहां कहीं भी जौला मुखी का विस्फोट होता है तब तब ढूखम्प का अनभो किया जा सकता है या किया जाता है अब आते हैं यह पांचो घटनाएं पांचो जो कारण हैं यह किस तरीके से होती हैं इसको हम लोग देख लेते हैं और समझ लेते हैं कि यह दो भूपट्ट है पहले ही प्रक्रिया है सरकने की सरकने का कारण क्या है सरकने का कारण है कि प्रच्वी की परिवलन गत्य और परिभ्रमण गत्य इतना बड़ा विशाल भूखंड है कि जब यह घूमते रहता है तो यह एक दूसरे के पीछे यह सरकने की क्रिया और जब यह इधर बढ़ते हैं यह हिस्सा तो यही हिस्सा नमबर एक इधर बढ़ां तो सरकने की क्रिया नमबर एक, यह सरकने की क्रिया, नमबर दो, यह इस से यह टकराने की क्रिया, यहाँ पे नमबर दो हो रहा है, टकराने की क्रिया, नमबर तीन, जब यह टकराती है, तो यहाँ पर यह तनाव पैदा होता है, यह हिस्सा, यह तनाव का, और नमबर चार, यहाँ पे भरंश भी तयार होती है यह जो हिस्सा है यह तूट जाता है यह तूट जाता है यह हिस्सा भरंस का होता है भरंस निर्मार होता है यह चारों प्रक्रियाएं यह चारों प्रक्रियाएं इसी एक घटना से ही तयार होती है और जो यह इसके कारव है अब आते हैं भूकंप के हिस्से की और कि भूकंप किस प्रकार से ये घटित होता है इसको हम लोग समझ लेते हैं तो पहला है भूकंप नाभी तो हम लोग भूकंप नाभी को समझ लेते हैं और भूकंप अजिकेंद्र किसे कहते हैं ये समझ लेते हैं और ये घटना कैसे घटती है कौन कौन से साधन है जो तरंगों के माध्यम से होता है उसको तीनों को देख लेते हैं इस तरीके से एक ये डाइग्राम के माध्यम से हम लोग समझ लेते हैं इस बात को पहले ये समझ लेते हैं इसको कोर कहते हैं प्रोड यहां पर प्रिश्वी इसको प्रावार कहते है गूकं पिय नाभी स्को केरे यहां से भूकंपिय तरंगे उत्पन्व hm इसकी परिवासादे लेते हैं भुकमपीय तरंगे उत्पन होती है उनहें भुकमपीय ना भी कहते हैं और यहां से जू तरंगे चलती है और सीधा ये भूप्रिष्ट पर आती हैं इनको अधिकेंद्र कहते हैं जहां पर इन तरंगों का प्रभाव पढ़ता है भूप्रिष्ट पर इनका प्रभाव देखने को मिलता है प्रभाव पढ़ता है उसे अधिकेंद्र कहते हैं पुना एक बार फिर से जहते हैं जहां से भूप्रिष्ट पर इन तरंगों का प्रभाव पढ़ता है उसे अधिकेंद्र कहते हैं अब ये दोनों बाते साफ हो गई कि भूकमपी नाभी की इस्तिती भूगर में कहा है और भूकमपी अधिकेंद्र की इस्तिती कहां पर है अब आते हैं तरंगों के प्रकार पर ये जो तरंगे हैं इनको प्राथ्मिक तरंगे कहते हैं जो जो सीधी चलती है बिलकुल जो तरंगे बिलकुल सीधी चलती है उन्हें प्राथ्मिक तरंगे कहते हैं भूगर में वो तरंगे जो बिलकुल सीधी चलती है वो प्राथ्मिक तरंगे कहलाती है दूसरी तरंगे जो जिग-जैग जो टेरी मेरी तरंगे चलती हैं उनको दुतियक तरंगे कहते हैं अब इनमें दोनों में थोड़ा सा अंतर समझे प्राथमिक तरंग जो है ये ठोस और द्रव दोनों भागों से गुजर सकती हैं चल सकती हैं प्रवाइत हो सकती हैं परंत दुतियक तरंगे ये केवल ठोस भाग से ही गुजर सकती हैं द्रव या जली भाग से नहीं गुजर पाती हैं इसलिए प्राच्मिक तरंगे दोनों का अंतर भी इसी के साथ हो रहा है, कि प्राच्मिक तरंगे ज्यादा खतरनाख होती हैं. दुतिययक तरंगे कम खतरनाख होती हैं. और तीसरी तरंग की एक हम लोग वो कर लेते हैं. यह जो हैं, इनको भूप्रिष्ठिय तरंग कहते हैं नम्मर एक प्राच्मिक तरंग नम्मर दो दुतियक तरंग और नम्मर तीन भूप्रिष्ठिय तरंग जब ये प्राच्मिक तरंगे और दुतियक तरंगे जब भूप्रिष्ठिय तरंगों को जाकर के टकराती हैं तो उस समय भूप्रिष्ठ में कमपन होता है और कमपन होने के साथ भूप्रिष्ठ का नुकसान होता है विद्भन्स होता है जिनमें घर गिर जाते हैं जन्धन की आनी हो जाती है नदी अपना मार्ग वदल देती है और इसमें प्रात्मिक और दुतियक तरंगों से ज़्यादा खतरनाक ये भूप्रिस्टी तरंगे होती हैं अब इनके परिणाम की ओर हम लोग चलते हैं भूप्रिस्ट पर दरारे पढ़ना और दूसरा है भूप्रिस्ट्रणा होकर के चत्टाने गिरना जब नीचे से कंपन होता है तो उपर से जो चट्टाने आधार हीन होती है वो हिलने से नीचे की ओर सरकने लगती है और किर पड़ती है इसी तरीके से नदी के मार्ग में यदि भ्रंस नदी के मार्ग से संबंदित रहा तो नदी अपना प्रवाह मार्ग बदल देती है नदी मार्ग में प्रवाह के परिणाम सरूप यदि भूगर भी जल अस्थर में अंतर आया तो उसके दो परिणाम होते हैं या तो कुए का जल भूगर भी जल सूप जाता है या कुए का जो है वो जल से भर जाता है पांचवा है ये भूम का उपर उड़ जाना भूकम के अंतर गजब एक साथ बहुत अधिक मात्रा में दवाव पड़ता है तो भूम जो है भूपटल वो उपर की ओर उड़ जाता है और यदि उसमें तनाव की इस्तिती पैदा हुई तो वो भूम नीचे की ओर भी धर जा साथवा इसका परिणाब है जली भाग में सागरी भाग में सुनामी की उत्पत्ति होती है और सुनामी की उत्पत्ति की इस्तिती में जो तटी भाग में समुद्ध तटी या सागरी भाग में जो आवासिय छेत्र हैं और जो रहाइसी छेत्र हैं उनमें जीव की और वित्त की बड़ी हानी होती है और आठ्वा हिस्सा है अपना आठ्वा परिणाम है हिमाच छाधित प्रदेश में जहां पर बर्फ जमी रहती है वो भुकम के कारण एक बड़ी मात्रा में विशाल मात्रा में वो बर्फ नीचे की और सरकने लगती है और इस तरीके से हिम चट्टाने नीचे की और गिरती है नौवा आवासों का गिरना और जन्धन की हान भुकम के अंतरगत बहुत सारे मकान गिर पड़ते हैं और उन मकानों के बीच में बहुत से लोग दब जाते हैं बहुत से पसु दब जाते हैं जिससे जीव की भी हानी होती है और धन की भी हानी होती है सडकों का तूड़ जाना या दह जाना भरंस की इस्तिती में यदि वही भूकम्पीय प्रभाव सडक मार्क पर पड़ता है तो या तो वो सडके तूट जाती है या धस जाती है वो भी एक दुस्परिणाम भूकम्प का है इसी तरीके से संचार ब्यवस्था अस्तवयस्थ हो पादित हो जाता है एक दूसरे को समाचार नहीं मिल पाता है और अंतिम है जो सबसे बड़ा खतरनाक है जो बड़े बड़े जलासे हैं उनके बांध या तो तूड़ जाते हैं या उनमें भ्रंस पड़ जाते हैं जिनमें एक बड़ी मात्रा में जल नीचे की और क्या होता है भूकंप ये नाभी केंद्र क्या होता है प्राथ्मिक तरंगे क्या होती है दोतिय तरंगे क्या होती है भूप्रिस्थिय तरंगे क्या होती है और भूकंप के कौन-कौन से कारण है भूकंप के कौन-कौन से परिणाम है इन सारे तत्तों को हम लोगों ने देखा भूकम्प के दुस्परिणामों को हम लोगों ने सीख लिया है अब प्रस्तुत है एक इससे सम्मंधित वीडियो जो आपकी संकल्पना को और इसपस्ट कर देगा कि ये घटनाएं कैसे होती हैं और इनके दुस्परिणाम क्या क्या होते हैं झाल रिधने सिसिंदादी लूफ़ाइं और इसक मश्मंधित विल्ड़ाओं खिने घर इससे सम्मंधित वीडियों वीडियों में ये इसकि दुस्परिणाम भी आपकी संक्र चाहिक आंग। झाल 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 आशा है आप लोगों को समझ में आया होगा और इसके साथ धन्यवाद